किसी गोपी ने कहा, तो श्याम सुंदर के पीछे ऐसी बैरागन हो गई, ना तुझे घर का होश ना अपना होश, हर पल बस श्याम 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 रटती रहे। और अब तो तेरी स्थिति भी ऐसी हो गई कि माखन बेचने जाए तो ये नहीं कहती माखन ले लो, अब तो कहती है माधव ले लो, माधव ले लो, माधव ले लो। ऐसी स्थिति तेरी हो गई। आखिर उस श्याम सुंदर में ऐसा कौन सा टोना है? सखी ने कहा, तू बड़ी अभागिन है, अगर ब्रज में रहकर तूने श्याम सुंदर का दर्शन नहीं किया तो तुझसे बड़ा अभागन अभागिन और कौन हो सकता है? अरे बावरी, या ब्रज में रेहनो जभी सार्थक होवे जब श्याम सुंदर के दर्शन है जाए, जब दर्शन है जाए। का मैं भी दर्शन करना चाहती हूँ, जरा देखूं तो सही कि वास्तव में उसकी एक छटा को देखने वाले ऐसे हो जाते। गोपी ने कहा, केवल मैं ही नहीं, बांके बिहारी के प्यार में जाने कितने बीमार बैठे हैं, लाखों मर गए और करोड़ों तैयार बैठे हैं। प्यारे बिहारी जी तो ऐसे हैं हमारे सरकार तो ऐसे, तो देखेगी कि हाँ देखूंगी। का उसके प्रेम में बैरागन बनना पड़ेगा, सब कुछ दुनियादारी छोड़नी पड़ जाएगी, अगर एक नजर उसकी पड़ गई तेरे पे तो मेरी जैसी हो जाएगी। का कोई बात नहीं, जरा देखूं तो सही। और बिहारी जी के मंदिर में पहुंची है और बिहारी जी को देखते ही उस गोपी ने प्रथम दर्शन किया और प्रथम दर्शन करते ही बिहारी जी से कहने लगी,
बन गई बन गई जोगनिया मैं तो अपने श्याम की, बन गई बन गई।
जोगनिया मैं तो अपने श्याम की।